खौबर बारबंकी जनपर से हैं जहां सनिवार को कृशी कानून के विरोध में किसानों के द्वारा टोल जाम आहुआन को देखते हुए पुलिस प्रसासन ने ब्यापक इस्तर पर तयारया की है किसान अंदूलन को लेकर इस्ताने पुलिस प्रसासन की जिले भर में सतरक निगाहे अंदूलन में गोमिका निवाने वाले विभिन किसान संगट्रों के किसान निताओं वा कारकरदाओं की गत्विदियों की निगरानी की जा रही है विरोध प्रदरसन में सामिल होने के असंका पर घर में ही किसान नेताओं को नजर बंद किया जा रहा है इसी कड़ी में भारती किसान युनियन आजाद प्रदेश अद्यक्ष सुनिल कुमार्यादा को उनकी आवास पर पुलिस ने नजर बंद कर दिया है सनिवार को तड़के ही थाने में तनाद पुलिस टीम ने उनके आवास पर पहुँचकर किसान नेता को अंदोलन में भाग लेने के लिए खर पर ही रोक कर रखा है वे भारती किसान यूनियन आजाद की अपनी टीम के साथ टोल पर प्रदरसन में सामिल होने के लिए जा रहे थे जिसकी भरनक पुलिस प्रसासन को लगी तो उनके सहयोगियों वाव साथियों को मसौली थाना पुलिस ने गिरिफतार कर लिया और किसान नेताओं के समर्थकों को प्रदरसन करने से रोक दिया है और ही के साथ खारती किसान यूनियन आजाद परदेश अद्यख सुनिल कुमार10 परदेश उपादेख शिनिहाल सिद्धी आहमाद जिलादीख श्लालजी अदो अनकारकरताओं को को भी पुलिस प्रसाशन द्वारा नजर बंद कर दिया गया बारावग्की जनपा से सुनिल कुमार की खास रिपोर्ट मैं अजात बारताई किसान यूनियन का परवेश उपार्जर मैं आप में जिया भाई लोगे कहना चाहता हूं कि सरकार बैठी है ये बड़े बड़े उद्रुपत्यों की गोद में बैठी हुई सरकार नहीं चले की अब अब इस सरकार का 2022 में अंतिम संस्कार होगा और 2024 में इ क्योंकि हम किसान पुत्र हैं अपना हग लेना जानते और अपना हग छीनना जानते ये सासन और परसासन होस में आ जाए अब गुंडागर्दी चलने वाली नहीं है जानते अब परदेश अब अब आपना है तो परदेश द्धश भारती किसानियों जैन आजास सबसे पहले तो हमारे राष्ट्रियत धश के नेत्रत्रत्र में हम लोगों ने जो है है यहारै पहले तोल पराजा साहाव पूरा कर चेहां हमत्या पहम मसईली ठाने में इसलिए आये हैं गडपतारी दिया और यही हमारा यही हमारा जो है आदेश था जो आदेश था हमारे प्राश्टिय थिसों का उनकाम भालं कर रहे हैं और जय जवान जय था